Hello dear children, today we are going to solve practice set 2.1 of class 9 part 1 algebra. Classify the decimal form of the given numbers into terminating and non-terminating recurring type. अभी यहाँ पे हमें क्लासिफाई करना है decimal form of the given number into terminating and non terminating. Firstly ये जो नंबर दिया हुआ है इसको हमें डेसिमल फॉर्म में राइट डाउन करना है और उसको जो नंबर मिल जाएगा हमें वो टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग ये राइट डाउन करना है। तो फर्स्ट एग्जांपल दिया है थर्टीन अपॉन फाइव। तो थर्टीन नंबर को हमें फाइव नंबर से डिवाइड करना है। तो इस प्रकार करेंगे, फाइव टू जा टेन, थर्टीन माइनस टेन थ्री, तो यहाँ पे लगाया जीरो, लगाया यहाँ पे डेसिमल पॉइंट, फाइव सिक्स जा थर्टी, जीरो जीरो रिमाइंडर। तो अभी यहाँ पे जीरो जीरो रिमाइंडर मिल गया। इसका मतलब क्या है, ये जो नंबर है अभी यहाँ पे जो डेसिमल फॉर्म हमें मिल गया, ये डेसिमल फॉर्म किस प्रकार का है, टर्मिनेटिंग टाइप का है, क्योंकि यहाँ पे ये खत्म हो गया क्योंकि रिमाइंडर जीरो जीरो आया, इसलिए ये टाइप कौन सा है, टर्मिनेटिंग। टर्मिनेटिंग यानी ये जो डेसिमल फॉर्म है 2.6 ये कैसा है, टर्मिनेटिंग टाइप है। सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं, टू अपॉन इलेवन, यानी टू नंबर को हमें कौन से नंबर से डिवाइड करना है, इलेवन नंबर से हमें डिवाइड करना है। तो देखो इस प्रकार से हम डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्टली टू जो नंबर है वो इलेवन के टेबल में नहीं है, इसलिए इलेवन जीरो जा zero, two minus zero zero, sorry two minus zero two, यहाँ पे इलेवन जीरो जा जीरो तो टू माइनस जीरो टू, यहाँ पे लगाया जीरो तो यहाँ पे लगाया डेसिमल पॉइंट, इलेवन वन जा इलेवन, ट्वेंटी माइनस इलेवन नाइन, जीरो लगाया तो इलेवन एट जा एटी एट, नाइन्टी माइनस एटी एट किया तो यहाँ पे टू जीरो लगाया, फिर से इलेवन वन जा इलेवन, ट्वेंटी माइनस इलेवन नाइन, फिर से जीरो लगाया तो इलेवन एट जा एटी एट, टू रिमाइंडर। इस प्रकार से अभी यहाँ पे देखो एटीन नंबर जो है वो क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। एटीन नंबर क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है और यहाँ पे रिमाइंडर भी आ रहा है, यानी रिमाइंडर जीरो जीरो मिल रहा है क्या हमें, नहीं, यानी ये टर्मिनेट हो रहा है क्या, नहीं, नॉन टर्मिनेटिंग है और रिकरिंग भी है, क्योंकि 18 नंबर क्या हो रहा है, बार बार मिल रहा है, इसलिए ये जो टाइप है डेसिमल फॉर्म है ये कैसा है, non terminating, non terminating recurring type, क्योंकि ये जो 18 नंबर है वो बार बार रिपीट हो रहा है। तो इस प्रकार का ये जो नंबर है 0.1818 रिपीट हो रहा है, तो 18 के ऊपर एक बार लगा के भी हम इसको राइट डाउन कर सकते हैं। क्यों बार लगाया, क्योंकि 18 नंबर ओनली रिपीट हो रहा है, इसलिए हम इसके ऊपर बार लगा के भी राइट डाउन कर सकते हैं। थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं, 29 अपॉन 16। अभी 29 जो नंबर है इसको हमें 16 नंबर से डिवाइड करना है। तो देखो इस प्रकार से करेंगे, 16 वन जा 16, 9 माइनस 6 3, 2 माइनस 1 1, 0 लगाया, यहाँ पे आ गया डेसिमल पॉइंट। 16 एट जा 128, 10 माइनस 8 2, 2 माइनस 2 0 0, यहाँ पे लगाया 0, 16 वन जा 16, 20 माइनस 16 किया तो यहाँ पे फोर, 4 बचा, यहाँ पे लगाया 0, 0 लगाने के बाद 16 टू जा 32, 40 माइनस 32 किया तो यहाँ पे 8 बचा, 0 लगाया तो 16 फाइव जा 80, 80 माइनस 80 0 0। अभी यहाँ पे रिमाइंडर क्या मिल गया, 0 0। इसका मतलब ये कंप्लीट हो गया, यानी ये जो टाइप है 1.8125, ये जो डेसिमल नंबर हमें मिल गया, डेसिमल फॉर्म जो मिल गया वो कंप्लीट हो रहा है, यानी यहाँ पे खत्म हो रहा है, उसके आगे कोई भी नंबर नहीं मिल रहा है, इसलिए ये टर्मिनेटिंग टाइप है। टर्मिनेटिंग टाइप इस प्रकार से हम इसको राइट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं 17 अपॉन 125, यानी ये जो 17 नंबर है इसको हमें 125 से डिवाइड करना है, इस प्रकार से राइट डाउन करेंगे। तो अभी 125 के टेबल में 17 नंबर तो बहुत छोटा है, इसलिए यहाँ पे सेवन, 125 जीरो जा जीरो जीरो यानी 17 बचे। तो यहाँ पे लगाया 0, 0 लगाने के बाद यहाँ पे लगाया डेसिमल पॉइंट, 125 वन जा 125, 10 माइनस 5 5, 6 माइनस 2 4, यहाँ पे 0, फिर से यहाँ पे 0 लगाया, 450 हो गए। तो 125 थ्री जा कितने मिल रहे हैं, 375, दोनों की कर दी सब्ट्रैक्शन, 450 माइनस 375 किए तो यहाँ पे मिल गया 75, फिर से 0 लगाया तो 125 फाइव जा 750, दोनों की सब्ट्रैक्शन की तो यहाँ पे 0 0 हमें मिल गया रिमाइंडर, 0 0 रिमाइंडर मिल गया। इसका मतलब क्या हो गया, ये जो डेसिमल फॉर्म हमें मिल गया वो कैसा है, टर्मिनेटिंग है, कंप्लीट हो गया वो, इसके आगे कोई भी नंबर नहीं मिल रहा है, इसलिए ये जो टाइप है डेसिमल फॉर्म है वो कैसा है, टर्मिनेटिंग टाइप है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं फिफ्थ नंबर का, 11 अपॉन 6। 11 नंबर को हमें 6 नंबर से डिवाइड करना है, तो देखो किस प्रकार से सॉल्व करेंगे। 6 वन जा 6, 11 माइनस 6 5, 0 लगाया, यहाँ पे लगाया डेसिमल पॉइंट, 6 एट जा 48, 2 बचा, 0 लगाया, 6 थ्री जा एटीन, ट्वेंटी माइनस एटीन किया तो यहाँ पे टू, फिर से जीरो लगाया, सिक्स थ्री जा एटीन, फिर से टू जीरो लगाया, सिक्स थ्री जा एटीन, टू बचा। यानी यहाँ पे क्या हो रहा है, थ्री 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 जो नंबर है वो रिकरिंग हो रहा है, बार बार आ रहा है, और यहाँ पे ये जो रिमाइंडर है वो भी जीरो जीरो नहीं मिल रहा है, यानी ये जो एग्जाम्पल है वो कंप्लीट हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है। यहाँ पे रिमाइंडर आ रहा है, यानी ये जो एग्जाम्पल है टर्मिनेटिंग नहीं है और रिकरिंग है, यानी टर्मिनेटिंग नहीं है यानी क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग है। तो इसलिए यहाँ पे राइट डाउन करेंगे नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग टाइप, यानी नॉन टर्मिनेट भी है और रिकरिंग भी है, यानी थ्री नंबर बार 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 आ रहा है, इसका मतलब वो रिकरिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 2, write the following rational numbers in decimal form. First example दिया है 127 अपॉन 200, यानी 127 नंबर को हमें 200 से डिवाइड करना है। तो अभी 200 नंबर 127 से बड़ा है, इसलिए 200 जीरो जा जीरो जीरो जीरो, तो यहाँ पे 127 जैसा था वैसा बचा, तो यहाँ पे लगा जीरो, तो यहाँ पे लगा डेसिमल पॉइंट। 206 जा 1200, तो यहाँ पे 70 बचे, तो इस फिर से जीरो लगाया तो 203 जा 600, 100 बचे, फिर से यहाँ पे लगाया जीरो, 1000 हो गए, तो 205 जा 1000, 0 0 0, यानी यहाँ पे रिमाइंडर क्या मिल गया हमें जीरो जीरो, और आंसर क्या मिल गया हमें 0.635। इसलिए यहाँ पे राइट डाउन करेंगे 127 अपॉन 200 इक्वल टू 0.635। ये मिल गया हमें इसका आंसर।
नंबर को।
सेकंड एग्जांपल देखते हैं 25 अपॉन 99। तो 25 नंबर को हमें 99 नंबर से डिवाइड करना है, तो देखो इस प्रकार से सॉल्व करते हैं। तो 99 नंबर 25 से बड़ा है, तो 99 जीरो जा जीरो जीरो, 25 बचा तो जीरो लगाया यहाँ पे, तो यहाँ पे डेसिमल पॉइंट आ गया। तो 99 टू जा 198 माइनस किया तो दोनों का सब्ट्रैक्शन करने के बाद यहाँ पे 52 बचे, फिर से यहाँ पे जीरो लगाया, फाइव फाइव ट्वेंटी हो गए, तो नाइन्टी नाइन फाइव जा फोर हंड्रेड एंड नाइन्टी फाइव, दोनों की, की सब्ट्रैक्शन, तो यहाँ पे 25 बचे, तो यहाँ पे फिर से जीरो लगाया, 99 टू जा माइनस वन नाइन्टी एट, फिर से यहाँ पे 52 आ गए, फिर से जीरो लगाया, यानी ये जो हो रहा है ये क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। यहाँ पे देखो 25, फिर से जीरो लगाया, 198, फिर 52, फिर जीरो लगाया, यानी ये जो 25 नंबर है ये रिपीट हो रहा है। तो इसलिए इसका आंसर क्या बन जाएगा, इस प्रकार से हम इसको राइट डाउन करेंगे, 25 अपॉन 99 इक्वल टू 0.2525, इस प्रकार से ये आंसर बनने वाला है, इसलिए इसको राइट डाउन करेंगे 0.25 बार, क्योंकि 25 नंबर क्या हो रहा है, बार बार रिपीट हो रहा है, इसलिए उसके ऊपर लगाया बार। थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं 23 अपॉन 7, यानी 23 नंबर को हमें 7 नंबर से डिवाइड करना है। तो देखो इस प्रकार से करेंगे, सेवन थ्री जा twenty one, three minus one two, यहाँ पे जीरो जीरो लगाया तो यहाँ पे डेसिमल पॉइंट आ गया, सेवन टू जा फोर्टीन सिक्स तो जीरो लगाया, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स फोर बचा फिर जीरो लगाया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव तो फाइव बचा जीरो लगाया, यानी फिफ्टी नंबर हो गया। तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन वन बचा जीरो लगाया, सेवन वन जा सेवन थ्री बचा, यहाँ पे जीरो लगाया तो थर्टी नंबर हो गया, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट टू बचा फिर से जीरो लगाया ट्वेंटी हो नंबर हो गया, तो सेवन टू जा फोर्टीन सिक्स बचा जीरो लगाया, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स फोर बचा। तो भी यहाँ पे तुम यदि ध्यान से देख रहे हो तो यहाँ पे 28 5 7 1 4, उसके बाद फिर से 28 से स्टार्ट हो गया, यानी ये जो कंप्लीट नंबर है 2 8 5 7 1 4, ये नंबर रिपीट हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे भी ध्यान से देखो, यहाँ पे 20 आया, फिर 14, फिर 60, फिर 56, यहाँ पे भी देखो 20, 14, 60, 56, यानी ये जो नंबर है 2 8 5 7 1 4, ये कंप्लीट नंबर रिपीट होने वाला है, इसलिए इसका आंसर इस प्रकार से राइट डाउन करेंगे 23 upon seven equal to three point two eight five seven one four, ये कंप्लीट नंबर क्या हो रहा है, रिपीट, इसलिए इसके ऊपर लगाया हमने बार। फोर्थ नंबर का एग्जाम्पल देखते हैं, फोर अपॉन फाइव, यानी फोर नंबर को हमें फाइव नंबर से डिवाइड करना है, तो फाइव जीरो जा जीरो, फोर बचा जीरो लगाया, यहाँ पे डेसिमल पॉइंट, फाइव एट जा forty, zero zero, remainder zero zero आ गया, यानी four upon five equal to zero point eight, ये मिल गया इसका आंसर। अभी फिफ्थ नंबर का एग्जाम्पल देखते हैं। फिफ्थ नंबर का एग्जाम्पल है सेवनटीन अपॉन एट, यानी 17 नंबर को हमें 8 नंबर से डिवाइड करना है। तो 8 टू जा 16, 1 बचा, यहाँ पे लगाया 0, यहाँ पे लगाया डेसिमल पॉइंट। 8 वन जा 8, 10 माइनस 8 टू 0, 8 टू जा 16, 4 बचा, यहाँ पे लगाया 0, 8 फाइव जा 40, 0 0, यानी यहाँ पे रिमाइंडर भी मिल गया हमें 0 0, यानी ये बन गया हमारा आंसर। इसलिए यहाँ पे राइट डाउन करेंगे 17 upon eight equal to two point one hundred and twenty five. इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पे कंप्लीट हो गया। फर्स्ट एग्जाम्पल 0.6 डॉट, तो यहाँ पे हमें अज्यूम करना है 6 डॉट यानी क्या होता है, 6 जो नंबर है बार बार रिपीट होने वाला है, इसलिए यहाँ पे x equal to zero point six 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 इस प्रकार से हमने राइट डाउन किया इक्वल टू 0.6 डॉट। अभी यहाँ पे 1 डिजिट के बाद डेसिमल पॉइंट है, इसलिए हमें क्या करना है, x को 10 से मल्टीप्लाई करना है तो 10x बन गया। उसी प्रकार से ये जो नंबर दिया गया है इसको भी हमें किस नंबर से मल्टीप्लाई करना है, 10 से, क्योंकि हमें, हमने यहाँ पे x को 10 से मल्टीप्लाई किया तो ये नंबर को भी हमें 10 से मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे नंबर मिल जाएगा 6.66 इक्वल टू 6.6 डॉट, क्योंकि यहाँ पे ये जो सिक्स सिक्स नंबर बार बार रिपीट हो रहा है इसलिए हमने यहाँ पे 6.6 डॉट इस प्रकार से भी हम इसको राइट डाउन कर सकते हैं। अभी यहाँ पे टेन एक्स में से ये जो एक्स नंबर है उसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो ten x minus x equal to, अभी इस नंबर में से ये नंबर सब्ट्रैक्ट करना है या इस नंबर में से ये नंबर भी हम सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो किस प्रकार से राइट डाउन करेंगे, 6.6 माइनस 0.6, ये वाला नंबर हमने राइट डाउन किया, तो ten x minus x nine x equal to, अभी दोनों के सब्ट्रैक्शन की तो यहाँ पे मिल जाएगा 6.0, nine x equal to six point zero का मतलब होता है 6, therefore x equal to six upon nine. ये मिल गया हमें पी अपॉन क्यू के फॉर्म में। सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं। अभी यहाँ पे सेकंड एग्जाम्पल दिया है 0.37 बार, यानी 37 के ऊपर बार है, इसका मतलब क्या हो गया, 37 जो नंबर है बार बार रिपीट हो रहा है, इसलिए हम अज्यूम करेंगे let x equal to 0.3737, equal to zero point thirty seven bar. इस प्रकार से भी हम इसको राइट डाउन कर सकते हैं। अभी यहाँ पे वन टू टू डिजिट के बाद डेसिमल पॉइंट है, इसलिए हम ये जो x नंबर है इसको हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। हंड्रेड एक्स इक्वल टू, अभी यहाँ पे भी ये जो नंबर है इसको भी हम हंड्रेड से ही मल्टीप्लाई करेंगे। यदि हम इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा thirty seven point thirty seven और इसी नंबर को हम इस प्रकार से राइट डाउन कर सकते हैं thirty seven point thirty seven bar, क्योंकि थर्टी सेवन जो नंबर है बार बार रिपीट हो रहा है। अभी यहाँ पे हंड्रेड एक्स में से ये जो नंबर है इसको सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, hundred x minus x equal to, अभी ये दोनों की भी subtraction thirty seven point thirty seven minus zero point thirty seven, hundred x minus x ninety nine x equal to, दोनों की यदि हमने सब्ट्रैक्शन की तो यहाँ पे मिल गया thirty seven point zero zero. Therefore x equal to thirty seven upon ninety nine. Thirty seven point zero zero का मतलब है थर्टी सेवन, तो यहाँ पे राइट डाउन किया थर्टी सेवन और नाइन्टी नाइन एक्स के साथ मल्टीप्लाई था, यहाँ पे आ गया तो डिवाइड हो गया, यानी इसका आंसर मिल गया हमें thirty seven upon ninety nine. Third example three point seventeen bar, seventeen के ऊपर यहाँ पे बार लगाया गया है। अभी हम अज्यूम करेंगे let x equal to three point seventeen seventeen, इसको ही किस प्रकार से राइट डाउन करेंगे थ्री पॉइंट सेवनटीन बार, इस प्रकार से। अब यहाँ पे वन टू टू डिजिट के बाद डेसिमल पॉइंट लगाया, इसलिए यहाँ पे x को हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो बन गया हंड्रेड एक्स इक्वल टू, इस नंबर को भी हम किस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, तो ये नंबर बन गया three hundred and seventeen point seventeen और इसको ही इस प्रकार से राइट डाउन करेंगे three hundred and seventeen point seventeen bar, क्योंकि सेवनटीन नंबर रिपीट हो रहा है इसलिए। अभी यहाँ पे हंड्रेड एक्स में से एक्स नंबर को सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, hundred x minus x equal to, अभी ये दोनों की subtraction three hundred and seventeen point seventeen minus three point seventeen equal to hundred x minus x ninety nine x equal to, दोनों की यदि हम सब्ट्रैक्शन करते हैं तो यहाँ पे मिल जाएगा three hundred and fourteen point zero zero. तो यहाँ पे three hundred and fourteen point zero zero का मतलब है इक्वल टू थ्री हंड्रेड and fourteen, यहाँ पे नाइन्टी नाइन एक्स जैसा था वैसा, x equal to ninety nine इस साइड मल्टीप्लाई, यदि वो राइट को चला जाएगा तो डिवाइड, यानी three hundred and fourteen upon ninety nine ये मिल गया पी अपॉन क्यू के फॉर्म में। फोर्थ नंबर का एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे फोर्थ नंबर का एग्जाम्पल दिया है fifteen point eighty nine, fifteen point eighty nine bar. अभी एटी नाइन के ऊपर बार लगाया गया है तो अब हम अज्यूम कर लेते हैं let x equal to fifteen point eighty nine eighty nine, इस प्रकार से भी हम इसको राइट डाउन कर सकते हैं इक्वल टू fifteen point eighty nine bar.
अभी यहाँ पे वन टू टू डिजिट के बाद लगाया था डेसिमल पॉइंट, इसलिए x को मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, इसलिए ये नंबर को भी हमें मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड से, तो क्या मिल जाएगा fifteen eighty nine point eighty nine equal to, इसको ही किस प्रकार से राइट डाउन करेंगे fifteen eighty nine point eighty nine bar. इस प्रकार से हमने इसको राइट डाउन किया। अभी हंड्रेड एक्स में से इस x को सब्ट्रैक्ट कर लेना है, hundred x minus x equal to, अभी इस दोनों की subtraction point eighty nine minus fifteen point eighty nine. यदि हम दोनों की सब्ट्रैक्शन करते हैं तो यहाँ पे मिल जाता है one thousand five hundred and seventy four point zero zero और यहाँ पे सब्ट्रैक्शन करने के बाद नाइन्टी नाइन एक्स, तो इसको राइट डाउन करेंगे ninety nine x equal to one thousand five hundred and seventy four. Therefore x equal to one thousand five hundred and seventy four upon ninety nine. ये बन गया p अपॉन q के फॉर्म में। फिफ्थ नंबर का एग्जांपल देखते हैं two point five hundred and fourteen bar. अभी अज्यूम करते हैं let x equal to two point five hundred and fourteen, ये x की वैल्यू है, इस यहाँ पे बार लगाया है इसलिए यहाँ पे ये वैल्यू रिपीट हो रही है, इसको इस प्रकार से राइट डाउन करेंगे two point five hundred and fourteen bar. अभी यहाँ पे one two three, three digit के बाद लगाया था डेसिमल पॉइंट, इसलिए इस नंबर को x नंबर को हंड्रेड से थ्री डिजिट के बाद था इसलिए वन थाउजेंड नंबर से हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे। यदि इसको वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया तो इस नंबर को भी वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना होगा, तो क्या नंबर मिल जाएगा two one five four point five hundred and fourteen equal to two thousand five hundred and fourteen point five hundred and fourteen bar, ये नंबर मिल गया। अभी दोनों की सब्ट्रैक्शन कर लेते हैं, one thousand x minus x equal to इस दोनों नंबर की subtraction two one two five one four point five one four minus two point five hundred and fourteen. दोनों की यदि हम सब्ट्रैक्शन करते हैं तो nine hundred and ninety nine x equal to ये दोनों नंबर की subtraction two thousand five hundred and twelve point zero zero. Therefore x equal to two thousand five hundred and twelve upon nine hundred and ninety nine. ये बन गया p अपॉन q के फॉर्म में। इस प्रकार से आज हमने practice set 2.1 इसमें से क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री सॉल्व किए। आज का वीडियो कैसा लगा वो कमेंट करके बताना। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching this.